Film Arkansas state Wakefield jail के रास्ते में कई कैदियों को ले जाने वाली बस के साथ शुरू होती है। फिर हमें हमारे मुख्य चरित्र हेनरी Brubaker से मिलवाया जाता है, जो बस में कैदियों में से एक है, जिस तरह से वे एक घायल कैदी को उठाते हैं, जिसे गोली मारने की कोशिश करते हुए गोली मार दी गई थी। जब वे अंत में पहुँचते हैं तो भाग जाते हैं। नए कैदी अपने सिर मुंडवाने और नए कपड़े प्राप्त करने जैसी प्रक्रियाओं की एक श्रृंखला से गुजरते हैं, लेकिन ये पता चला है कि नए कैदियों के बदलने के बाद यदि वे अपनी पसंद के अनुसार अपने बाल कटवाना चाहते हैं तो दोषियों को पैसे देने होंगे। कपड़े उन्हें रिश्वत के पैसे के आधार पर दिए जाते हैं। उनके पास अमीर लोगों को बेहतर भोजन मिलता है और वे गतिविधियों में भाग ले सकते हैं, जबकि टूटे हुए लोगों को एक दृश्य में कीड़े से भरे खाने योग्य भोजन के साथ छोड़ दिया जाता है। ह्यूई नाम का एक कैदी अपनी शक्ति का दावा करता है और बताता है उनके सहयोगी एडी ने नए कैदियों को दिखाने के लिए जो प्रभारी हैं। वे बॉबी नाम के एक अन्य कैदी को बार में बुलाते हैं और अन्य लोगों के सामने उसे प्रताड़ित करते हैं, भले ही उसने कुछ भी गलत नहीं किया। ये जेल में भ्रष्टाचार और सत्ता के दुरुपयोग का एक क्रूर प्रदर्शन है। अगले दिन सभी कैदियों को एक बोतल पर खड़े होकर दो कैदियों को दंडित करने के लिए खड़ा किया जाता है। यह एक कठोर अनुस्मारक है कि अवज्ञा को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। फिर यह काम करने के लिए खेतों में जाता है। बाद में हम देखते हैं कि कैदियों को भी मजबूर किया जाता है पैसे के बदले जेल के डॉक्टर को अपना खून बेचते हैं, जिसका उपयोग वे जेल में कर सकते हैं। इसके अलावा उन्हें वुडवर्ड नाम के एक स्थानीय उद्यमी के स्वामित्व वाली लंबर मिल में काम करने के लिए बनाया जाता है, जो कैदियों को काम पर रखने के लिए भी अधिकृत नहीं है। बाद में ह्यूई हेनरी और ए को ले जाता है। उसके साथ कुछ अन्य कैदी एक बार में मांस का ऑर्डर देने के लिए गए, जबकि वहां उन्हें पता चला कि ह्यूई का मालिक की बहन कैरोल के साथ एक गुप्त संबंध है। इस बीच लंबर मिल में लैरी नाम के एक व्यक्ति के हाथ में चोट लग जाती है, लेकिन फ्लॉयड नाम का एक वरिष्ठ उसे रखने के लिए मजबूर करता है। कुछ समय बाद काम करते हुए वो अंततः लकड़ी की रस्सी को तोड़ देता है और काट देता है, जिससे लकड़ी का ढेर गिर जाता है, जो ह्यूई को सजा के रूप में मारता है। एडी उस रात एक फोन कॉल के लिए लैरी को बुलाता है, जो संभवतः यातना के लिए एक कवर है। हेनरी स्थिति से भ्रमित हो जाता है और पूछता है दूसरे कैदी फोन कॉल क्या होते हैं, लेकिन कार्यों के बंटवारे के दौरान अगली सुबह कोई भी उन्हें कोई जवाब नहीं देता। लैरी सामान्य से कमजोर और पीला दिखता है। डिकी नाम के वरिष्ठ ट्रस्टियों में से एक उससे पूछता है कि क्या उसे आराम की जरूरत है, लेकिन ह्यूई का कहना है कि सभी कैदी बिना किसी अपवाद के काम करना पड़ता है, इसलिए लैरी को हेनरी के साथ मौत की सजा को साफ करने के लिए नियुक्त किया जाता है और कुछ अन्य लोगों को अचानक वाल्टर नाम का एक कैदी लैरी पर हमला करता है और वार्डन को देखने की मांग करता है या वह उसे मार डालेगा। हेनरी स्थिति को शांत करने के लिए कदम उठाता है और सभी को ये बताकर झटका देता है वह पहले तो नया वार्डन है। वाल्टर उस पर विश्वास नहीं करता है, लेकिन फिर वह अपनी मांगों को सूचीबद्ध करता है, जिसमें पीले रंग की दीवारें, एक पिक्चर विंडो, शग रग, कुछ शराब और एक टेलीविजन जैसे अन्य लोगों के साथ हेनरी खेलता है और वाल्टर से उसे दिखाने के लिए कहता है कि वह कहाँ चाहता है। बाद में डिकी हेनरी को वार्डन रेनफ्रो के कार्यालय में ले जाने के बाद केवल उसे वापस अपने सेल में बंद कर देता है।
हेनरी रेनफ्रो को सूचित करता है कि वह नया वार्डन है जो उसकी जगह लेगा। जेल के संचालन और वार्डन बनने पर आवश्यक सुधार करना हेनरी सार्वजनिक रूप से सभी कैदियों के सामने अपनी असली पहचान का खुलासा करता है और सजा के लिए आमतौर पर इस्तेमाल किए जाने वाले चाबुक को हटा लेता है। इसके अलावा वह रक्त की खरीद और बिक्री को खत्म करने की प्रतिज्ञा करता है क्योंकि पशुधन में सभी फ़सलें कुछ समय बाद सभी के बीच समान रूप से साझा किया जाएगा। जॉन डीच जेल बोर्ड के अध्यक्ष और लिलियन गवर्नर के सहायक हेनरी को नेतृत्व का पद देने के लिए जाते हैं और अनुरोध करते हैं कि वह देश के कानूनों को कर्तव्यपरायण रूप से लागू करें। जॉन जेल के बारे में सूचित रखने के लिए कहता है, जबकि लिलियन हेनरी को सलाह देता है। बाद में सतर्क रहने के लिए हेनरी ने परसेल को पूर्व वार्डन क्लर्क को फोन किया और सुधार के साथ उसकी मदद करने के लिए कहा। उसने अपने पहले दिन देखे गए घायल कैदी के बारे में पूछताछ की, लेकिन परसेल ने उसे सूचित किया कि कैदी को एक अस्पताल में स्थानांतरित कर दिया गया था और फिर हेनरी के बाद एक और जेल मौत की सजा पाए कैदियों को धूप का चश्मा दिए जाने के तुरंत बाद परसेल को अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए एक दर्जन धूप का चश्मा और एक फोन खरीदने का निर्देश देता है। वे खुश हैं क्योंकि यह पहली बार है जब उन्हें महीनों में जेल से बाहर जाने की अनुमति दी गई है। हेनरी फिर गार्ड को बताता है कि वे अगले दिन हेनरी लैरी को कॉल करता है और उसे अपना विश्वस्त मुखबिर बनने के लिए कहता है जो जेल में होने वाली हर चीज की रिपोर्ट करता है। जेल में अपमानजनक संस्कृति जिसके लिए लैरी कुछ दिनों बाद सहमत होता है। हेनरी और डिकी घर में जेल प्रणाली के बारे में बात कर रहे हैं, जबकि हेनरी के बाहर बारिश हो रही है। ऐसा लगता है कि वे उससे कुछ छिपा रहे हैं जिससे डिकी घबरा जाती है। अचानक एक आदमी उनके पास आता है और बताता है उन्हें पता चलता है कि जेल की छत गिर गई है, जिससे कैदी घायल हो गए हैं। हेनरी जल्दी से सभी को खाली करने और एंबुलेंस बुलाने का आदेश देता है, लेकिन वे खराब मौसम और दूरस्थ स्थान के कारण बाहर आने से इनकार करते हैं। नाराज़ और निराश हेनरी घायल कैदियों की जाँच करने जाते हैं और पता चलता है कि जेल का डॉक्टर उनसे चिकित्सा सेवाओं के लिए शुल्क लेता है। इससे हेनरी उग्र हो जाता है और वह अगले दिन तुरंत डॉक्टर को निकाल देता है। हेनरी एक ट्रस्टी को सूचित करता है कि केवल 50 विश्वसनीय कैदियों को खिलाने के लिए जेल में मिर्च के 300 मामले पहुंचाए गए थे। उसे पता चला कि प्रत्येक ट्रस्टी के पास लगभग 20 मिर्च होगी कैन एक दिन, जबकि अन्य कैदियों के पास खाने के लिए पर्याप्त नहीं है। बाद में वुडवर्ड हेनरी से मिलने आता है और उसे रिश्वत की पेशकश करता है। हेनरी जानता है कि वुडवर्ड उचित प्राधिकरण के बिना कैदियों के साथ गुलामों की तरह व्यवहार करता है और उसने बीमा के बिना एक दोषपूर्ण छत का निर्माण किया है। हेनरी ने उसे निर्माण करने का आदेश दिया मुफ़्त में एक नई छत, क्योंकि यह वुडवर्ड की गलती थी कि यह गिर गया। हालाँकि वुडवर्ड मना कर देता है, इसलिए हेनरी तुरंत उसके साथ अनुबंध समाप्त कर देता है क्योंकि वुडवर्ड छोड़ देता है। वह हेनरी को चेतावनी देता है कि वह समुदाय के साथ सहयोग नहीं करने के परिणामों का सामना करेगा। बाद में।
हेनरी ने लिलियन को सूचित किया कि कैदी कर रहे हैं कस्बे में निर्माण कार्य और उनके लिए भोजन पुलिस विभाग को दिया जा रहा है। तब वह कार्रवाई करता है और जल्द ही भोजन की गुणवत्ता में सुधार होता है और सभी कैदियों को समान भोजन मिलता है। इससे कैदी खुश होते हैं, लेकिन कुछ ट्रस्टी नए नियमों पर आपत्ति जताते हैं। एक दिन खेत का निरीक्षण करते समय हेनरी देखता है कि किसी ने बगीचे में तेल डाला है, एक ट्रक का पीछा करता है और एक छिपी हुई झोपड़ी का पता लगाता है जहां ह्यूई और उसकी प्रेमिका कैरल खोज के बाद छिप रहे हैं। हेनरी को एक गोदाम मिलता है जिसमें कैदियों के लिए भोजन की आपूर्ति होती है, जिससे भोजन की कमी हो जाती है। जेल हेनरी ने कैदियों को भोजन परिवहन करने और झोपड़ियों को जलाने का आदेश दिया क्योंकि वे अवैध रूप से जेल की संपत्ति पर बनाए गए थे। चोरी की अनुमति देने के लिए कुटिल मुनीम को निकाल दिया गया था। अगले दिन लिलियन हेनरी से मिलने जाती है और जेल में उसके द्वारा किए जा रहे अचानक परिवर्तनों के बारे में अपनी चिंता व्यक्त करती है। वह उसे सावधान रहने की चेतावनी देती है क्योंकि उसके वरिष्ठ उसके कार्यों से खुश नहीं हो सकते हैं। हेनरी हालांकि उसकी चेतावनी को एक तरफ कर देता है और उसे बताता है कि उसे जरूरत है जेल के लिए एक नया डॉक्टर क्योंकि उसने पिछले एक को निकाल दिया था। लिलियन उसकी मदद करने के लिए सहमत हो गया और उसे आगामी जेल बोर्ड की बैठक के बारे में भी सूचित किया जहां एक अतिथि वार्डन जेल सुधार के बारे में बात करेगा क्योंकि हेनरी ट्रस्टियों के विशेषाधिकार छीन लेता है जिससे वे और अधिक परेशान हो जाते हैं। एक दिन कैदी परिषद के साथ एक बैठक के दौरान अब्राहम नाम का एक पुराना कैदी बीच में आता है और निजी तौर पर हेनरी से बात करने का अनुरोध करता है। अब्राहम ने खुलासा किया कि वह द्वितीय विश्व युद्ध से पहले से जेल में है और हेनरी को पता चलता है कि अब्राहम अभी भी जेल में है, भले ही उसकी सजा समाप्त हो गई हो। तीन साल पहले इब्राहिम का दावा है कि 200 से अधिक कैदियों को मार दिया गया है और जेल के मैदान में दफन कर दिया गया है। वह उन सटीक स्थानों को याद करता है जहां प्रत्येक कैदी को दफनाया जाता है क्योंकि उसने अपने ताबूतों को बनाया था। इब्राहिम ने हेनरी को दफनाने की जगह दिखाने की पेशकश की थी, लेकिन वे बाधित हैं। नए डॉक्टर का आगमन हेनरी को छोड़ना पड़ता है, लेकिन अब्राहम को आश्वासन देता है कि वे अपनी चर्चा अगले दिन जारी रखेंगे क्योंकि हेनरी परसेल को छोड़ देता है। अब्राहम को ये दावा करते हुए बुलाता है कि वह एक डॉक्टर को देखने जा रहा है। अब्राहम को कमरे में लाया जाता है जहां एडी और ह्यूई ने उसे हेनरी को बिजली देकर यातना दी। जेल बोर्ड के सदस्यों के साथ एक बैठक में भाग लेता है जहां उसे पता चलता है कि उनमें से कई उसके सुधारों के कारण अपनी भ्रष्ट योजनाओं को बाधित करने से नाराज हैं। हेनरी को यह स्पष्ट हो जाता है कि हर कोई जेल से मुनाफा कमा रहा है और बोर्ड के सदस्यों को कैदियों के जीवन को बेहतर बनाने में कोई दिलचस्पी नहीं है। वह गुस्से में मीटिंग छोड़ देता है और लिलियन चेतावनी देता है कि अगर वह उसके साथ राजनीति करना शुरू नहीं करता है तो उसे निकाल दिया जाएगा। बोर्ड अगली सुबह हेनरी जागता है और पाता है कि इब्राहिम का शरीर वार्डन के निवास के झंडे से लटका हुआ है। डिकी हेनरी का सामना करता है और उसे चेतावनी देता है कि सुधार के उसके प्रयासों से अधिक मौतें हो रही हैं और इससे पहले कि बहुत देर हो जाए, उसे रोक देना चाहिए।
हेनरी का समर्थन करना भ्रष्टाचार को जड़ से खत्म करने के लिए और भी अधिक दृढ़ हो जाता है। वह तुरंत कैदियों को लाशों को खोजने के लिए एक एकड़ जमीन खोदने का आदेश देता है, जिसके बारे में इब्राहिम ने दिन बीतने की बात कही थी और कैदी की कड़ी मेहनत के बावजूद उन्हें अभी तक कोई शव नहीं मिला है। एक दिन लिलियन ने हेनरी को एक बैठक के लिए आमंत्रित किया, लेकिन चीजें एक अलग मोड़ लेती हैं जब उसे पता चलता है कि वह जेल बोर्ड के एक अन्य सदस्य और सेनेटर के साथ लाई गई है, जिसे उन्होंने जेल बॉयलर को ठीक करने और नए बैरकों का निर्माण करने की पेशकश की, अगर हेनरी शवों की खोज बंद करने के लिए सहमत हो गया। हेनरी प्रतिबिंबित करता है कि उसे कई हत्याओं को कवर करने के लिए कहा जा रहा है। सेनेटर ने उसे चेतावनी दी कि वह लिलियन को गंभीर रूप से लूटने के लिए जेल में समाप्त हो सकता है, फिर सुझाव देता है कि उसे जीवित कैदियों पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए, लेकिन हेनरी जोर देकर कहते हैं कि न्याय की सेवा दिनों के बाद शवों को ढूंढकर की जानी चाहिए। खोज करने के बाद हेनरी ने खुदाई के स्थान को बदलने का फैसला किया और कैदियों को एक नए क्षेत्र में सौंप दिया। अंततः उन्हें पूरे क्षेत्र में एक ताबूत में दफन कई शव मिले। इस बीच यूई हेनरी से निराश हो गया और दूसरों को उसके खिलाफ कार्रवाई करने के लिए मनाने की कोशिश करता है, हालांकि जब वह नहीं करता है। भागने का फैसला करने पर उसे कोई समर्थन नहीं मिला और एडी को अपने साथ शामिल होने के लिए आमंत्रित किया, लेकिन एडी ने बाद में मना कर दिया। हेनरी को पता चला कि ह्यूई वो था जिसने अब्राहम को मार डाला था, इसलिए वह शहर में उसे खोजने के लिए एक समूह बनाता है। फिर समूह को और अधिक जमीन को कवर करने के लिए टीमों में विभाजित किया जाता है। हेनरी और लैरी उस क्षेत्र की जांच करते हैं जहां ह्यूई कैरल की दुकान में मांस की आपूर्ति करता था, जबकि लैरी ने अपनी बंदूक के साथ क्षेत्र का निरीक्षण किया। ह्यूई अचानक प्रकट होता है और उसे गोली मार देता है, लेकिन हेनरी के आने के तुरंत बाद और जेल के बाहर हिंसक घटनाओं के परिणामस्वरूप ह्यूई को मार डालता है। बोर्ड द्वारा निकाल दिया जाता है और वे निकाले गए शवों के बारे में सुनवाई करते हैं, जहां वे बैठक के दौरान अपने मूल के बारे में सच्चाई से इनकार करना जारी रखते हैं। बाहर के डॉक्टरों का दावा है कि जेल के मैदान में पाए गए अवशेषों के लिए मौत का कारण निर्धारित करना मुश्किल है। जब उनसे पूछा जाता है उनकी राय, हेनरी का सुझाव है कि उनके परीक्षणों के बाद दोषियों को गोली मारने से वेकफील्ड में उन्हें कैद करने के बजाय राज्य के पैसे बचेंगे, क्योंकि हेनरी चले जाते हैं। लिलियन ने उनसे समझौता करने की विनती करने की कोशिश की, लेकिन उन्होंने मना कर दिया और कहा कि बोर्ड के ये सदस्य हत्या को बढ़ावा देते हैं जिसे वह स्वीकार नहीं कर सकते। लिलियन ने जोर देकर कहा कि वह उसके पक्ष में है, लेकिन अंतिम दृश्य में उसे अपने इरादों पर संदेह है। क्योंकि हेनरी जेल छोड़ने की तैयारी कर रहा है, जिसे डिकी ने रोक दिया है, जो स्वीकार करता है कि हेनरी बिल्कुल सही था। अन्य कैदियों ने ताली बजाना शुरू कर दिया और नए वार्डन के स्वागत भाषण की अवहेलना की। वे अपने प्रिय पूर्व वार्डन को विदाई देने के लिए बाड़ पर इकट्ठा हुए। फिल्म एक रहस्योद्घाटन के साथ समाप्त हुई कि हेनरी के जाने के दो साल बाद डिकी के नेतृत्व में 24 कैदियों के एक समूह ने वेकफील्ड जेल के खिलाफ मुकदमा दायर किया। अदालत ने जेल के कैदियों के इलाज को असंवैधानिक पाया और आदेश दिया सुधार या समापन।